हेलो फ्रेंट्स नमस्कार सबको स्वागत है आप सबका टाक अर्णिंग सपोर्ट योट्यूब चैनल पे सो फ्रेंट्स आजफीर आज दिनों आप सबके लिए इस न्यू वीडियो के साथ जिसमें हम बात करने वाले हैं कुछ इंपोर्टेंट न्यू टैस्नेट की जिनने हम जॉइन करेंगे विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट साथ ही कुछ इंपोर्टेंट अपडेट्स हैं जो एड्रॉप्स हमने जॉइन किये थे जो टैस्नेट हमने जॉइन किये थे तो वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है बट आल ओवर मेरी कोशी कोशी शेर रहेगी कि रिसेंट जितने भी टैस्टनेट चल रहे हैं उसे हम लोग जल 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 जोईन कर सकें जो डेली वोक के टास्क है उसकी अपडेट आपको टाक अनिंग सपोर्ट टैलिग्राम चैनल पर देती रहती हूं तो मेक शूर आप इसे नॉटिफिकेशन आइकन को अन करके रखें पिंट टॉप करके रखें क्योंकि यहां पे कोई भी अपडेट आए कोई भी रिजल्ट आए तो सबसे पहले उसकी अनॉस्मेंट आप तक पहुंस सकें तो फिलार आज की इस वीडियो क फटा-फट से शुरू करते हैं पर वीडियो में लास तक बनी रहेगा जिससे कोई भी अपडेट कोई भी एड़ॉप आपसे मिस ना हो तो आज की इस वीडियो की शुरुआत जो है हम करने वाले हैं आज की फॉर्स ब्रेटफॉर्म से जो की एक टैसनेट है इधर मेल नाम से यहां पर इनका टैसनेट चल रहा है और इनके टैसनेट में जो भी मेंबर जो है साइन अप करेगा रजिस्ट्रेशन करेगा उनको यहां पर ग्राप करने का मौका मिलेगा 250 EMC टोकन तो जब भी इनकी लॉंचिंग होगी जब भी इनका मेलनेट होगा उसके बाद आप अ अप्शन मिल जाता है sign up for free का आपको simply यहां पर click करना है और ऐसा करने पर आपके wallet यहां पर capture आएगा आपको इसे sort out करना है then आपके metamass wallet यहां पर connect करने के लिए बोलेगा तो आपको simply यहां पर आके metamass wallet को connect करना है simply connect sign in करने के बाद metamass में confirmation करने के बाद आपको थोड़ा सा यहां पर wait करना है wait करते ही यहां पर एक दूसरी window जो है इस तरीके से open हो जाएगी और यहां पर आपका address connect हो चुका है और इस तरीके से आपके पास आजाएगा की welcome का option आएगा आपको simply यहां पर next का option आएगा यहां पर आएगा की input your backup email ठीक है तो आपको यहां पर backup email देना है email देने के बाद आपको simply next कर देना है और आपके पास इस तरीके से आजाएगा congratulations you just earned your first 250 EMC token great that's it बस इतना ही काम इस testnet में आपको करना है so बस guys इसमें इतना ही task आपको complete करके रख लेना है यह testnet के task आपका complete अब बात कर लेते हैं next platform की next guys में बात करने वाली हूं wire protocol की site से update की wire protocol कोई new platform नहीं है इसके उपर यहाँ पर मैं आपको बार बार कह रही थी trade करने के लिए बार में इसका एक event भी आया था 15 सुलाई से 15 अगस्त जिसके उपर आपको एक sap 8 वीडियो बना कर दी थी कि किस तरीके से आपको trade करके 100 डॉलर सक की यहाँ पर इसका NFT जो है वो claim करना था अब जिन भी members ने wire protocol पर trade करके इनका NFT claim किया था तो उन सब के लिए यहाँ पर एक update आईए जो मैंने यहाँ पर group में भी आपके साथ share किया था आपको यहाँ पर guild का इनका एक role जो है वो claim करना है claim करने के लिए आपको guild.xyz slash wire पर आ जाना है यहाँ पर आने के बाद आपको वही address अपना connect करना है जिसके थूँ आपने wire protocol की exchange पर trade को complete किया था और इनके NFT को claim किया था उस address को यहाँ पर connect करने के बाद आपके पास यहाँ पर आएगा यहाँ पेस पर आते ही आपको देख सकते है कि यहाँ पर जो भी मैंने wallet connect किया वो भी यहाँ पर access पर आ गया और यह भी access पर आ गया क्यूंकि इसी wallet में मेरे पास wire protocol की NFT भी मैंने claim करी थी तो simply आपको भी बस यही करना है यहाँ पर आपको इनके discord पर आजाना है discord पर आने के बाद यहाँ पर आप reaction दे दीजिएगा then यहाँ पर join via का आपको option मिलेगा आपको simply यहाँ पर click करना है so guys बस इतना करते ही यहाँ पर join via via पर click किया हमने तो यहाँ पर आ गया you got two out of two roles with your connected address जिसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं तो यहाँ पर इतना सा काम complete कर गया खलेजएगा चलते हैं next platform की side next platform के हम बात करने वाले हैं यहाँ पर उसका नाम है clay seller की नाम से है और यहाँ पर आपको testnet को join करना है जैसे कि नोने यहाँ पर अपने testnet के लिए बोला हुआ है in this thread we will complete everything you need to engage with the clay seller clay seller testnet and help you get started on the first assess management protocol so testnet को perform करने के लिए simple बात है कि इनके platform के साथ आपको engaged होना है active रहना है regular user रहना है तो in future यहाँ पर profit हो सकता है तो simply इनका website पर आप आएंगे यहाँ पर connect to metamask wallet के use करेंगे wallet यहाँ पर आपका connect होगा wallet connect होने के बाद आपको यहाँ पर बोला जाएगा कि आपको जो network से add करना है metamask में वो यहाँ पर click करना है so metamask अपना open कीजिएगा और open करने के बाद यहाँ पर आपको ऐसे तो add network का option मिल रहा होगा यहाँ पर add network के option पर आप आजाईएगा simply आपको इसे manually यहाँ पर लिख देना है अगर आप लिखना चाहे तो मैं आपको सब भी लिंक स्प्सक्रिशन में देदूंगी simply आपको इसको save कर देना है otherwise chainlist.org पर यहाँ पर search कीजिएगा पर आपके पास आजाएगा run faucet तो faucet वाले section पर आप क्लिक कीजिएगा तो आपको faucet की token आपके metamask wallet में मिल जाएगे अब आपको website पर आजाना है और same network से आपको यहाँ पर wallet को connect कर लेना है so guys यहाँ पर मैंने wallet को connect किया पर connect होने के बाद यह कुछ इससरी के से show हो रहा है प्रॉपर website जो है वो open ही नहीं हो पा रही है so इसके लिए मैं इतना कर सकते हूं कि steps आपको बता देती हूं जब भी यह work करेगी मैं steps को complete करूंगी तो मैं आपको reminder दूँगी tackling support telegram channel पर steps आपको क्या करने है देखिए मैं आपको बता देती हूं यहाँ पर अपने Metamask wallet पर chain it कर लिया Metamask wallet से connect कर लिया faucet को आपने claim कर लिया आपके पास इतने सारे tokens होंगे testnet के आपको इन्हें mint कर लेना है टिक है testnet के tokens को mint करना है और transition आपके Metamask में जाएगी उससे confirm करते जाना है इतना होने के बाद जो next step करना है अब आपको यहाँ पर अपने tokens को क्या करना है invest करना है into fund creating by fund managers इसके लिए इन्होंने यहाँ पर यह बताया हुआ है कि आपके पास website open होगी यहाँ पर आपके पास इतने सारे tokens होंगे इन tokens में से अब आप select कर लीजेगा कि कौन से token को आपको यहाँ पर mint करना है और आप value लिखती जिएगा और यहाँ पर mint कर लीजेगा ठीक है इसकी इन्शोर्ट के थूरू इन्होंने यहाँ पर पूरा tutorial ट्विटर पर ही दे रखा है फिर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा minting complete हो जाएगी उसके बाद इन्होंने यहाँ पर बताया हुआ है create fund के option पर click करके आपने fund तो create कर लिया token को mint कर लिया आप यहाँ पर manage वाले option पर आके आप देख सकते हैं कि आपका क्या यहाँ पर valuation रहेगा तो इन्होंने सब कुछ बताया हुआ है यहाँ पर अब next इन्होंने क्या बोला है select the create fund button यहाँ पर कुछ इस तरीके का page open होगा ठीक है इस space पर आपको symbol, name, description यह सब यहाँ पर मिलेगा तो इहाँ पर आपको क्या करना है इन्होंने सब को fill कर देना है यहाँ पर यह आपके पास जो page open होगा तो बस यह task complete करना है यह वाले tutor की thread का link मैं आपको description में दूँगी जिससे आप screen shots को देख देख के task को complete करनेंगे फिर last time आपको क्या करना है इनके discord पर जाना है इसके discord को join कीजेगा discord पर आने के बाद यहाँ पर आपको feedback का भी एक option मिल जाएगा जहाँ feedback देंगे यहाँ पर इस तरीके से feedback option होगा तो आपको अगर कोई problem आई है या आपको किस तरीके से लगा है test date वो आप यहाँ पर feedback जमा कर दीजेगा जैसे कि यहाँ पर members ने भी दिया है skin shot जो मेरे संग same problem आ रही है वही skin shot मैं देने वाली हूँ कि website is not working properly we can't able to complete task ठीक है guys तो आप भी इस तरीके से दे सकते हैं सो बस guys अब इतना ही इसमें आप complete कर लीजेगा अब बढ़ते है next platform की side so guys मैं आगे platform की side जाने ही वाली थी तो यहाँ पर खुल चुका है platform clay का so now मैं आपको live करके बता देती हूँ तो जैसी आपका wallet connect हो जाएगा faucet आप ले चुके हैं clay पर यहाँ पर faucet वाला section आएगा यह clay token जो faucet मैंने आपको लेकर बताया अभी वो वाला है ठीक है यह वाला यहाँ पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है जैसमें कि आपके पास में यहाँ पर इस तरीके का page open होगा और यहाँ पर इतने सारे token शोओंगे वही address connect कीजेगा और यहाँ पर tokens को आपको mint कर लेना है और confirm करने के बाद आपके पास यहाँ पर जो यह token से इस तरीके से show हो जाएंगे उसके बाद आपको क्या करना है अब आना है अगेर website पर faucet से option से दौना faucet ले लीजिएगा यह clay वाला भी और यह सारे token भी आप मिंट कर लीजिएगा उसके बाद website पर आने के बाद आपको इतने सारे यहाँ पर जो यह दिख रहे है features इन मैंसे कोई भी आप एक fund जो है उससे select कर लीजिएगा जैसे मैंने इसे select किया यहाँ पर आपको minting करनी है ठीक है तो आप यहाँ पर select कर लीजिएगा कि जितना amount आप रखना चाहते है simply मैंने यहाँ पर 2 रखा इसको authorize वाले option पर click किया simply यहाँ पर आप click करके one या कोई भी amount लिख के authorization पर click किजिएगा mint वाले section पर click किजिएगा आपके metamask में transaction जाएगी आप इसे complete कर लीजिएगा then इसके बाद में आपको क्या करना है यहाँ पर manage वाला option होगा आप इस पर click करेंगे अब यहाँ पर आपकी जो profile है आप जो यहाँ पर fund बना रहे हैं अपना वो किस उसमें आएगा category में आप इसमें से select कर लीजिएगा select करने के बाद में आप यहाँ पर नीचे आएंगे तब आपको modules को option दिखेगा यह optional है आप चाहे तो इसे छोड़ भी सकते है optional है मैं आपको twitter के task दूँगी तो आपको पता चल जाएगा बाकि इसमें आप अपने assist जो है वो add कर सकते हैं जैसे कोई भी 1,2,3 जो आपको सही लगे वो आप यहाँ पर add कर लीजिएगा और add करने के बाद में simply से ok कर लीजिएगा इस तरीके से आपके यह fun यहाँ पर add ok show हो जाएंगे तो यह था create fun that's it इतना ही काम आपको करना है एक बाद आपका fun यहाँ पर create हो जाए फिर again आप यहाँ पर browse वाले option पर जाएंगे आपने जो अपने fun create किया था उसको जो नाम दिया था आप उसकी through यहा आपकी हम लोग बात कर लेते हैं guys यहाँ पर octo के साइट से इनका wait list आ रहा है आपको simply इसे join करना है join करने के लिए आपको link description box में मिल जाएगा आपको simply आना है यहाँ पर अपना email ID देना है और join wait list के option पर click करना है then बस आपके mail पर एक verify मिल जाएगा उसे verify कीजेगा बाकी स सबी details यहाँ पर गुरूप में आपके साथ share कर दी थी कि यहाँ पर जो price pool है वो 1 lakh dollar का BNB का है up to 50 dollar profit यहाँ पर हो सकता है as a early supporter हम इसे use करते है तो और साथ ही यहाँ पर आप wait list को join कर लेंगे तो आपका रैफर लिंक आएगा उसे अपने 3 friends के साथ share करना विर्कुल ना complete कीजिएगा फिर भी कोई issue आता है कोई problem आती है तो आप TH self group में मुझसे contact कर सकते हैं वहाँ पे और भी members हैं जो आपको वहाँ पे help कर पाएंगे साथ ही thank you so much to all की आपके पास जो भी update होती है आप गुरूप में share करते हैं जिससे कि हम भी aware होते हैं क्यूंकि day by day बहुत सार प्रेटफर्म सारे हैं बहुत सारी टेस्नेट सारे हर एक चीज की जानकारी रखना एक परसंट के लिए जो है possible नहीं है तो प्लीज आप भी जब टेस्नेट जोइन किया कीजिए तो थोड़े से updated रही है अगर आपके पास कोई update हो तो community के साथ share करना बिरकुल ना भूले ज तो मट प्रेट जोग।